नमस्कार साथियों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है आपके अपने परिवार SSC Adda 247 पर। और रात के बज चुके हैं नौ, यानी कि समय हो चला है अपनी वोकेबलरी को स्ट्रोंग करने का। तो चलो मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे साथ में एक बार जम के मेहनत करते हैं और अब की बार फिर से जो है बेटा एक बार अपनी वोकैब पर करारा प्रहार करते हैं, जिससे कि हमारी जो वोकेबलरी है अब बड़ी शानदार हो जाए। आज का जो ये सेशन होने जा रहा है बेटा जी, इस सेशन के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर के आया हूँ मोस्ट रिपीटेड और मोस्ट इंपोर्टेंट जो आपके साइनो हैं, जो कि डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स में देखे जा रहे हैं और जो कि अपने आप में लेटेस्ट साइनो है, उन सभी पर बात बेटा जी आपके सामने करने के लिए मैं हाजिर हूं। तो चलो मेरे दोस्तों करते हैं अपनी क्लास की शुरुआत। हो चुका है आगाज, अरे हो चुका है आगाज, रण की तैयारी है और जीत उसी की होगी दोस्त जिसका संघर्ष अभी जारी है। चलिए मेरे दोस्तों करते हैं क्लास की शुरुआत। बड़ा जबरदस्त सेशन होगा बेटा जी, मोस्ट रिपीटेड साइनो लेकर के आया हूं और स्पेशली वो साइनो जो कि एग्जाम में भी आ रहे हैं और लेटेस्ट है, ध्यान रखना लेटेस्ट है। चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे जो हमारा फर्स्ट साइन होने जा रहा है that is our diminutive. The word is बेटा जी डिम्यूनिटिव। क्या वर्ड है बेटा जी आपका? डिम्यूनिटिव। ध्यान से देखो, डिम्यूनिटिव, डिम्यूनिटिव वर्ड का मतलब ही क्या है भाई? देखो डिमिनिश यानी कम होना। भाई डिम्यूनिटिव में आप थोड़ा सा हिंट निकालना, डिमिनिश वर्ड नजर आ रहा है कहीं ना कहीं, डिमिनिश यानी कम होते चले जाना। अब देखो ये डिम्यूनिटिव यानी कि मेरे दोस्त बहुत छोटा, इसका मतलब क्या हो गया दोस्त आपका सीधा सीधा बहुत छोटा। जब कोई चीज बड़ी छोटी सी हो ना, बहुत कम मात्रा में हो, तो उसे बोलते हैं बेटा डिम्यूनिटिव। क्या बोलते हैं मेरे दोस्त? इसी को हम बोलते हैं डिम्यूनिटिव। अब तो इसका साइन आपका क्या होगा? पेटाइट। क्या होगा बेटा आपका? Petite. Petite will be the perfect sign. Diminutive देखो आप ऐसे याद रखो बेटा, डिमिनिश वर्ड याद रखा है क्या? क्या डिमिनिश? डिमिनिश यानी बेटा जी किसी चीज का कम हो जाना, जिसको आप क्या बोलते हो? डिक्रीज भी बोल देते हो। क्या बोल देते हो बेटा जी? जिसको आप डिक्रीज भी बोल देते हो। डिक्रीज के साथ साथ आप याद करो एक वर्ड होता है डेस्केंड। क्या होता है बेटा आपका? डेस्केंड यानी घटती हुई चीजों को डेस्केंड बोलते हैं। जहां से हमारा डिसेंडिंग ऑर्डर असेंडिंग ऑर्डर होता है, इसका अपोजिट होता है बेटा आपका असेंड, एस्केंड, ठीक है ना। तो ये सारे के सारे वर्ड आ रहे। तो डिमिनिश से क्या बना बेटा आपका? डिम्यूनिटिव। क्या बना बेटा जी आपका? डिम्यूनिटिव। डिम्यूनिटिव यानी कि बहुत छोटा, जो भाई कम हो हो करके हो करके बड़ा छोटा सा अमाउंट रह गया, तो बहुत छोटे को आपने क्या बोला? हाँ डिम्यूनिटिव बोला। क्या बोला मेरे दोस्त आपने? डिम्यूनिटिव बोला। तो इसका साइन क्या होगा? पेटाइट। क्या है बेटा मेरे? पेटाइट। ध्यान रखना क्या वर्ड है बेटा? पेटाइट। क्या है बेटा? पेटाइट। पेटाइट यानी कि अब अपने पैरों को टाइट रख के चलो, अब चीजें बड़ी छोटी आने वाली, यानी रास्ता क्या बड़ा छोटा आ गया। क्यों? क्योंकि अब ये चीज क्या बहुत छोटी है, तो पे टाइट यानी अपने पैरों को कर लो टाइट, ऐसा ना हो कि तुम फिसल जाओ और चोट लग जाए। तो पेटाइट यानी कि रास्ता बड़ा छोटा है, तो बहुत छोटे को आपने क्या बोल दिया बेटा जी? पेटाइट बोल दिया। अरे क्या बोला दोस्त आपने? पेटाइट बोल दिया। नेक्स्ट ऑप्शंस को भी देख लेते हैं। एक्सपीडिशियस, एक्सपीडियस, एक्सपीडिशियस सारे बच्चे जानते हैं, यानी कि शीघ्र, यानी अगर कोई काम बड़ी एक्सप्रेस तरीके से हो रहा है, पूरी सुपर फास्ट गाड़ी में आप बैठ गए, तो वो गाड़ी क्या है? एक्सपीडिशियस। एक्सपीडिशियस यानी बेटा शीघ्र। डेंजरस सारे बच्चे जानते हैं। और फालिसियस, क्या वर्ड है बेटा आपके अंदर? फालिसियस यानी कि कोई भी चीज जो गलत हो, अनुचित हो। फालिसियस को बेटा मेरे आप क्या बोल दोगे? आप बोलोगे मेरे दोस्त अनुचित। अरे क्या बोलोगे बेटा? अनुचित। तो आई होप सारे के सारे वर्ड क्लियर हो गए। चलिए मेरे दोस्तों आगे बढ़ रहा हूं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। बेटा जब क्लास पूरी हो जाए तब इस क्लास को जो है आपकी जिम्मेदारी होगी कि आप लाइक करें और बेटा जी फिर उसके बाद अपने जो कमेंट बता दीजिए कि क्लास कैसी लगी। फिलहाल ईमानदारी से बस पढ़ाई फोकस करो।
नेक्स्ट वर्ड इज बेटा एक्सपोज। एक्सपोज कर रहे हो यानी कि आपने किसी के सामने कोई चीज प्रकट कर दी, और भाई प्रकट करने को क्या बोलता है? रिवील बोलते हैं बेटा। क्या बोलते हैं मेरे दोस्त? रिवील बोलते हैं। अब रिवील के बारे में एक वर्ड आपको याद आ रहा होगा प्रकट करने को, मैंने आपको पढ़ाया था बेटा मैनिफेस्ट। क्या पढ़ाया था बेटा आपको मैंने? मैनिफेस्ट। मैनिफेस्ट का मतलब बेटा प्रकट करना होता है। क्या होता है? प्रकट करना होता है, जिसको आप डिस्क्लोज भी बोलते हो। क्या बोलते हो मेरे दोस्त? डिस्क्लोज का मतलब भी क्या होता है? प्रकट करना होता है। इसी के साथ आप इसे डाइवुल्स भी बोलते हो। क्या बोलते हो बेटा? डाइवुल्स। डाइवुल्स का मतलब भी दोस्त क्या होता है? प्रकट करना होता है। और एक बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड बेटा इविंस। क्या है मेरे दोस्त आपका? इविंस। और इविंस के साथ बेटा क्या एक वर्ड पढ़ाया था आपको? इवोल्व। क्या पढ़ाया था बेटा जी मैंने? इवोल्व। एक क्या करा था आपको? अनफोल्ड। क्या पढ़ाया था बेटा आपको? अनफोल्ड। इसी के साथ एक सिंपल वर्ड भी ले लो यार, डिक्लेयर। क्या होगा मेरे दोस्त आपका? डिक्लेयर, यानी आपने किसी चीज की घोषणा कर दी। तो आप सारे के सारे वर्ड्स को ध्यान रखिए, स्पेशली आपको मैनिफेस्ट वर्ड याद रखना है। मैनिफेस्ट का मतलब क्या होता है बेटा? प्रकट करना होता है। आपने अक्सर सुना होगा कि जो भी पॉलिटिकल पार्टी इलेक्शन में खड़ी होती है तो वो चुनाव के दौरान अपना मैनिफेस्टो जारी करती है। मैनिफेस्टो में क्या होता है? घोषणा पत्र, यानी कि वो क्या क्या आपको फैसिलिटी देने वाली है, क्या क्या उनकी घोषणाएं होती है पब्लिक के लिए, वो सारी सारी चीजें उनके मैनिफेस्टो में लिखी होती है, घोषणा पत्र में। तो मैनिफेस्टो जो वर्ड है वो एक नाउन है, लेकिन मैनिफेस्टो के पीछे जो बेटा वर्ब छिपी हुई है वो है मैनिफेस्ट। अरे क्या है दोस्त? मैनिफेस्ट। क्या है मेरे दोस्त? मैनिफेस्ट। तो मैनिफेस्ट से बना डिस्क्लोज, उजागर करना, डाइवुल्स प्रकट करना, इवेंट्स और इवेंट्स से तो बेटा इवॉल्व, डिक्लेयर और बेटा आपका अनफोल्ड, अनकवर, एक ही बात है। नेक्स्ट बेटा हाइड, छिपा लेना। सेकंड फॉर्म ध्यान रखना, हाइड की सेकंड फॉर्म हिड होती है। बरी बेटा दफनाना, और प्रोटेक्ट तो भैया तुम सब अपने आप को बहुत कर रहे हो, आजकल मौसम बदल रहा है। नेक्स्ट वर्ड पे आ रहा हूं दोस्त मेरे। नेक्स्ट वर्ड है बेटा हिंड। हिंड देखो बहुत बहुत अच्छा वर्ड है बेटा। हिंड्रेंस होता तो बाधा हो जाता, हिंड्रेंस होता तो बाधा हो जाता, लेकिन वर्ड है बेटा केवल और केवल हिंड। हिंट होता तो आप संभाल लेते कि सर ये हिंट है, हिंट नहीं है ना, हिंड्रेंस ये है बेटा हिंड। हिंड का मतलब होता है बेटा पीछे। क्या होता है मेरे दोस्त? हिंड का मतलब होता है बेटा पीछे। पीछे को क्या बोलोगे भैया? रियर। क्या बोलोगे बेटा? रियर। समझ रहे हैं? जो आप अक्सर पीछे की बात कर रहे हैं, अपना पास्ट की बात करें, पीछे देखने वाले मिरर की बात करें, कुछ भी हो, अगर आप फ्रंट का अपोजिट देख रहे हैं तो बैक होगा, और बैक को ही आप रियर बोल देते हैं कई बार, और रियर को क्या बोलेंगे बेटा? हिंड बोलेंगे। ऐसे ध्यान रख लो कि हिंड्रेंस, बाधाएं जो आपको वो कहां छोड़ देनी? पीछे छोड़ देनी है। अरे बाधाओं को कहां छोड़ना है? पीछे छोड़ना। समझ रहे हैं मेरे दोस्त? बाधाओं को पीछे छोड़ते हुए हमें आगे बढ़ना। समझ रहे हैं ना बात को? तो हिंड यानी हिंड्रेंस, हिंड्रेंस कहां छोड़नी है? पीछे छोड़नी है। तो हिंड यानी बेटा पीछे, हिंड यानी मेरे दोस्त पीछे। तो पीछे का अपोजिट क्या होगा बेटा? रियर। क्या सॉरी साइन हो गया बेटा आपका रियर, इसका अपोजिट हो जाएगा आपका फ्रंट। ठीक है, नियर वगैरह सब तुम जानते हो यार, क्या बताऊं मैं आपको। नेक्स्ट वर्ड पर आगे बेटा आपके सामने इन्यूएंडो। द वर्ड इज बेटा इन्यूएंडो। बहुत बहुत प्यारा वर्ड है दोस्त, अक्सर आपको घर में जो सुनने को ये वर्ड मिल जाता है। इन्यूएंडो का मतलब होता है बेटा ताना। क्या होता है भैया मेरे? ताना, जिसको आप बोलते हैं कटाक्ष। क्या बोलते हैं जिसको मेरे दोस्त आप बोलते हैं कटाक्ष। कटाक्ष का मतलब भी आपका क्या है? ताना ही होता है। ठीक है, कटाक्ष या फिर जो बेटा ताना उसे इंग्लिश में बोलते हैं इन्यूएंडो। ठीक है, या फिर हम इसे बोले इनडायरेक्ट रेफरेंस। क्या बोल सकते हैं इसको? इनडायरेक्ट रेफरेंस, कि जब कहा कुछ जाए और बात कहीं लगे। जैसे अक्सर बोलते हैं ना कि तुम्हारे जैसे दोस्त हो ना तो बस फिर दुश्मनों की जरूरत नहीं है। अक्सर ये डायलॉग ऐसा बोल देते हैं, बट तुम्हारे जैसे दोस्तों तो और किसी की जरूरत ही नहीं है। ऐसा कोई शब्द जिसमें कटाक्ष छिपा हुआ हो, तो कटाक्ष में क्या होगा बेटा आपका इंप्लीकेशन हो जाएगा। क्या हो जाएगा मेरे दोस्त आपका इसका साइन इंप्लीकेशन हो जाएगा। एविडेंस बेटा आप सभी जानते हैं सबूत होता है। क्या होता है बेटा जी? सबूत होता है, सबूत, ठीक है तो सबूत, ठीक है भाई, जो आपके प्रूफ होते हैं। वेरिफिकेशन सब बच्चे जानते हैं और प्रूफ नॉर्मल वर्ड है बेटा जी। तो आपको ध्यान रखना है इन्यूएंडो यानी बेटा ताना, क्या होता है बेटा ताना, कटाक्ष। इन्यूएंडो क्या कहते हो बेटा? इन्यूएंडो, इन्यूएंडो क्या कहो बेटा? इन्यूएंडो, इन्यूएंडो यानी मेरे दोस्त ताना, ताना है तो आपका इंप्लीकेशन क्या होगा बेटा जी मेरे? इंप्लीकेशन। नेक्स्ट वर्ड पे मूव कर रहा हूं। नेक्स्ट वर्ड इज बेटा करंट। आप सारे बच्चे समझ पा रहे हैं करंट बेटा अगर फिजिक्स की भाषा में देखा जाए तो बिजली को दिखाने लग जाता है, लेकिन हम बात कर रहे हैं अपनी इंग्लिश की और इंग्लिश में भी वोकैब की। तो बेटा ध्यान रखो करंट का मतलब क्या आपका एट प्रेजेंट, करंट का मतलब ही क्या है दोस्त आपका एट प्रेजेंट होगा। तो आंसर विल बी बेटा आपको ऑप्शन नंबर डी। बोलते हैं ना कि करंट सिचुएशन क्या है उसकी, करंट जो प्रोफाइल क्या है उसकी, समझ रहे, करंट एक्सपीरियंस क्या है उसका, ठीक है, करंट लोकेशन क्या है उसकी, समझ रहे, लाइव लोकेशन। इस तरीके से हम करंट की बात करें तो एट प्रेजेंट की बात करी जाती है बेटा जी, ठीक है जी। तो करंट ध्यान रखना बेटा। एंटीक्वेटेड यानी बेटा प्राचीन होता है, और प्राचीन में भी आप यहां पर एक वर्ड देखते हैं एंटीक। क्या देख रहे हैं बेटा जी? एंटीक। एंटीक का मतलब होता है आपका असली प्राचीन, तो समझ रहे हैं जो एंटीक है यानी कि बहुत पुरानी चीजों को एंटीक बोला जाता है, और जो इंसान पुरानी चीजों को इकट्ठा करे, उसको बेचे, उसका व्यापार करे, उसे एंटीक्वेरियन बोलता है। क्या बोलते हैं बेटा? एंटीक्वेरियन, ठीक है। इसको आप प्री हिस्टोरिक भी बोल सकते हैं। प्री हिस्टोरिक यानी जो बहुत पूर्व की चीजें हैं उन्हें आप प्री हिस्टोरिक बोलेंगे। इसका साइन आपका ओल्ड हो जाएगा और अनकॉमन बेटा बिल्कुल सिंपल वर्ड है जिसे अनऑर्डिनरी बोल सकते हैं आप। नेक्स्ट वर्ड पे मूव कर रहा हूं बेटा एडहेयर। अरे वाह भाई क्या कहते हो बेटा एडहेयर। थोड़ी सी स्पीड पकड़ रहा हूं बेटा मेरे, क्योंकि ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी अदरवाइज तो। और आप सारे बच्चे जो है नोट्स बनाते हुए चलिएगा, हालांकि इसकी पीडीएफ मैं आपको अपनी कम्युनिटी पे प्रोवाइड करा दूंगा जो मेरी english by shanu sir की कम्युनिटी है, लेकिन बेटा फिर भी आप बोलते हुए भी चलना, ठीक है यारो। हर दिन रात को नौ बजे आपको मेरी ये वीडियो रेगुलर मिलेगी, आप ईमानदारी से क्लास लीजिएगा, बहुत बहुत मजा आएगा। मेरा वादा रहा आपसे कि आपकी इंग्लिश को शानदार कर दूंगा। हाँ बेटा एड हेयर क्या वर्ड है बेटा मेरे? एड हेयर। देखो एड करो हेयर यानी बेटा एक तरीके से चिपकना। एड हेयर का मतलब क्या होता है बेटा? चिपकना। चिपकना यानी बेटा एक तरीके से किसी चीज का पालन करना, ठीक है बेटा। अगर किसी चीज का पालन हो रहा है भाई, एक ही वर्ड के अलग अलग सेंस निकलता है, तो एड हेयर यानी किसी चीज को पालन करना, किसी चीज का अनुपालन करना, किसी चीज को पास में लाना, वो सब बेटा एड हेयर का पार्ट है। तो पालन करना यानी बेटा कॉम्प्ली हो गया आपका। इग्नोर आप समझ रहे हैं। रिलीज मुक्त कर देना, समझ रहे बेटा। रिलीज, रिलीज को क्या बोलोगे बेटा? रिलीज, रिलीज आपने किसी चीज को आजाद कर दिया, इसको क्या बोलते हैं बेटा? इसको हम बोलते हैं इमानसीपेट। क्या बोलते हैं बेटा जी हम? इमानसी, I E M A N C I, emancipate. क्या बोलते हैं बेटा जी हम? इमानसीपेट बोलते हैं। इसको बेटा हम फ्री बोलते हैं और इसी को मेरे दोस्त हम मैन्यूमिट बोलते हैं, ठीक है। ध्यान रखना ये दोनों के दोनों तीनों वर्ड जो इनका सबका मतलब एक ही, आजाद करना, ठीक है। जैसे फ्री से हमारा अगर हम देखो ये वर्ब है तीनों, स्पेशली चारों वर्ड को देख लूं तो ये बेटा वर्ब है। अगर फ्री से फ्रीडम बना दूं नाउन बन जाएगा, मैनुमिशन बना दूं नाउन बन जाएगा, इमानसिपेशन कर दूं नाउन बन जाएगा, इमानसिपेट, इमानसिपेट ऐसे याद रख लो, हिमांशी का पेट क्या हो गया भैया, आजाद हो गया। हिमांशी का पेट बेटा किस चीज से आजाद हो गया, तो ऐसे याद रख सकते हैं आप बेटा जी, ठीक है। रिलीज हो गया। डिटैच बेटा अलग करना, अटैच का अपोजिट होता है डिटैच, यानी किसी चीज को अपने ग्रुप में ना लेकर उसे अपने से अलग करने को बोलते हैं डिटैच। क्या बोलते हैं बेटा, डिटैच। तो एड हेयर यानी ऐड कर दो यहां पे इसे, ठीक है ना भाई। अब इस चीज को यहां पे ऐड कर दो, ऐड हेयर, ठीक है, ऐड करो यहां पे। क्यों? क्योंकि यहां पे चीजें पालन करनी पड़ेंगी, अदरवाइज दिक्कत हो जाएगा। बेटा आप भी अपने जीवन में 9 पीएम का टाइम हर दिन क्लास का, रिकॉर्डेड क्लास का एडहेयर कर लो, ठीक है। आप भी अपनी दिनचर्या में इस चीज को एडहेयर कर लो कि हर दिन रात को 9 बजे पढ़ने बैठ जाना है, ठीक है ना बेटा। कुछ भी हो जाए रात को 9 बजे पढ़ने बैठ जाना है बेटा जी मेरे। नेक्स्ट वर्ड है बेटा आपके सामने एम्बेड। क्या वर्ड आ रहा है मेरे दोस्त आपका, एम्बेड। एम्बेड वर्ड की बेटा जी यदि मैं बात करूं, एम्बेड क्या वर्ड है बेटा आपका, एम्बेड। एम्बेड वर्ड का मतलब होता है मेरे दोस्त किसी चीज को लागू करना, कॉम्प्ली भी हो सकता है, या फिर भाई किसी चीज को गाड़ देना। गाड़ देने का मतलब कैसे बताऊं भाई, जड़ देना। जैसे अक्सर आपने देखा है ना कि ये फोटो जड़वा दो, फोटो अक्सर हम फोटो फ्रेम में फिक्स करा देते हैं ना, तो उसे हम एम्बेड बोलेंगे। यानी आपने किसी चीज को जड़ दिया, आपने किसी चीज को किसी चीज के अंदर गाड़ दिया, दबा दिया, ठीक है बेटा, तो उसे एम्बेड बोलते हैं। तो क्या हो गया बेटा जी आपका, बरी। क्या हो गया बेटा जी आपका, बरी, ठीक है, एम्बेड। ऐसे याद रख लो भैया कि I am bed, कि यार मुझे तो बस बेड में दबा दो तुम, मैं तो बस सोता ही सोता रहूं, तो एम बेड यानी मुझे तुम बेड के अंदर दबा दो, ठीक है, एम बेड। तो बेड में क्या करना चाहते हो तुम, दबाना चाहते हो, बेड के अंदर ही रहना चाहते हो, ऐसे याद रख लो। सुबह के टाइम हर कोई सुबह के टाइम क्या चाहता है कि बस मुझे थोड़ा देर और सोने को मिल जाए, तो ये हो गया। डिगअप बेटा खोदना होता है, राइज ऊपर उठना होता है बेटा, पुल खींचना होता है, ठीक है जी। आगे बढ़ रहा हूं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट है बेटा कंबस्टिबल। लाडले कंबशन जानते हो क्या होता है? कंबशन, कंबशन यानी किसी चीज का जलना। कंबस्टिबल यानी बेटा जो चीज जल सकती है, जल सकती है तो यानी बेटा इनफ्लेमेबल है। क्या है मेरे भाई आपका, इनफ्लेमेबल है। आपने अक्सर पेट्रोल डीजल को जो ले जाने वाले ट्रक होते हैं, टैंकर होते हैं, उनके पीछे देखोगे इनफ्लेमेबल ऑयल यानी ज्वलनशील जो है तेल, तो बेटा इनफ्लेमेबल यानी दोस्त ज्वलनशील। तो अनब्रेकेबल जो कभी टूटे ना। फ्रेजाइल, फ्रेजाइल का मतलब होता है बेटा भंगुर। क्या होता है बेटा भंगुर, यानी कि जो क्षण भंगुर हो, बड़ी आसानी से टूट सकता हो, उसे बोलते हैं बेटा फ्रेजाइल, जिसको कई बार बेटा हम फीबल भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं बेटा फीबल। फीबल का मतलब होता है दोस्त मेरे कमजोर। फीबल का मतलब क्या होता है प्यारे साथियों, कमजोर होता है। और फीबल से ध्यान रखना, अगर मैं इसकी वर्ब बनाना चाहूं तो इसकी बनेगी एन फीबल। क्या बनेगी बेटा इसकी, एन फीबल, यानी कि प्यारे साथियों इसका आपका सीधा सा मीनिंग निकल करके आएगा कमजोर करना। क्या हो जाएगा प्यारे दोस्त आपका, कमजोर करना। इसका अपोजिट क्या होगा आपका, एंड्यूरिंग या फिर लॉन्ग लास्टिंग। कोई भी एक ऐसी चीज जो लंबे समय तक टिके उसे बोलते हैं बेटा आपका क्या, एंड्यूरिंग, ठीक है जी। इसी के साथ बेटा नॉन एक्सप्लोसिव, जिसमें कोई एक्सप्लोजन ना हो, जिसमें कभी आग ना लगती हो, वो होती है बेटा नॉन एक्सप्लोसिव। तो अगर इसका अपोजिट पूछ रहा होता तो नॉन एक्सप्लोसिव हो जाता, लेकिन मेरे से साइनो पूछा, इस वजह से बेटा मैंने क्या ले लिया आपका इनफ्लेमेबल, यानी कि इसे ऐसे कह सकते हो that can be catch fire easily. कोई भी एक ऐसी चीज जो आसानी से आग पकड़ ले उसे बोलते हैं बेटा इनफ्लेमेबल। क्या बोलते हैं प्यारे दोस्तों उसको, इनफ्लेमेबल बोलते हैं, ठीक है जी। आगे मूव कर रहा हूं दोस्त, नेक्स्ट वर्ड पे आ गया।
एथेर बेटा इसकी स्पेलिंग गलत होगी, एथेरल। क्या वर्ड है बेटा ये आपका वर्ड है ethereal, E T H R L, ethereal. Ethereal word का मतलब होता है बेटा धीरे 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 किसी चीज को जो है मेरे भाई आ, मतलब कि वश में कर लेना यार, मंत्र मुग्ध कर देना। क्या होता है बेटा? मंत्र मुग्ध कर देना, ठीक है ना। एक समय के बाद जो मतलब एक इंसान है वो कोई ना कोई इंसान आपको क्या कर लेगा बेटा, मंत्र मुग्ध कर लेगा। तो उस मंत्र मुग्ध कर लेने को बेटा हम क्या बोलते हैं, एथेरल। क्या बोलते हैं बेटा जी मेरे, एथेरल बोलते हैं। मंत्र मुग्ध कर देना, अपने वश में कर लेना, एथेरल। एथेरल यानी अथे इथे इथे यार इधर रहे बस, ठीक है ना। आपने किसी को मंत्र मुग्ध कर लिया और आप करो अथे रल यार, मतलब अथे आ मतलब इथे आ यानी यहाँ पे आओ, रल यानी कि मेरे साथ में, मेरे साथ रल जा। रलने का मतलब क्या है, तुम मेरे जैसा मैं हूं ऐसा ही बन जा, समझ लें कि जैसा मैं हूं ऐसा ही बन जा। एक बड़ा प्यारा सा मुझे मतलब आ, एक शेर याद आ गया कि हाथ पकड़ ले आ, अब भी तेरा हो सकता हूं मैं, भीड़ बहुत है इस मेले में खो सकता हूं मैं, पीछे छूटे साथी मुझे याद आते हैं, वरना इस दौड़ में सबसे आगे हो सकता हूं मैं। तो बस वहीं से आप चीजें याद रख लो कि एथेरल की आ और मेरे साथ रल जा। क्यों? क्योंकि आपने किसी को क्या कर लिया, मंत्र मुग्ध कर लिया, अपना वश में कर लिया, आपने किसी को अपना बना लिया दोस्त। तो एथेरल यानी भैया मंत्र मुग्ध कर लेना, तो उसे बोलते हैं बेटा मैसमीराइज। क्या बोलते हैं बेटा, मैसमीराइज। मैसमीराइज यानी कि मैस वाले राज राइज खिलाऊंगा तुझे, समझ रहे। मैस, मैस जानते हो ना, रसोई, किचन, जो बहुत सारे लोगों का जहाँ खाना एक साथ बनता है, जैसे हॉस्टल हो गया हमारा या फिर बटालियन हो गया, तो वहां पे जो मैस होता है, मैस के राइस खिला खिला के तुमने किसी को क्या कर लिया, एथेरल कर लिया बेटा। क्या कर लिया आपने, किसी को एथेरल कर लिया, ठीक है। रेपेल बेटा घृणित होता है, फ्री अभी पढ़ा गया हूं। डिस्गस्ट बेटा नफरत हो गई, डिस्गस्ट क्या हो गई बेटा जी, नफरत हो गई। आगे बढ़ गया दोस्त मेरे 45, क्या कह रहा हूं बेटा मेरे 45, बहुत प्यारा वर्ड है बेटा 45। आप इसमें थोड़ा सा सेंस निकालो, जीवन भर नहीं बोलोगे। 45 कुछ ऐसा वर्ड नहीं याद आ रहा मेरे भाई, 45 45 क्या करो बेटा, 45 याद नहीं आ रहा आपको, कुछ ये वर्ड याद नहीं आ रहा क्या, थ्रिफ्टी। क्या कहते हो बेटा मेरे, थ्रिफ्टी। थ्रिफ्टी में बेटा आपको किसका वर्ड याद आ रहा है, आपको याद आ रहा है बेटा 350 का। किसका वर्ड याद आ रहा है बेटा आपको, 350 का याद आ रहा है। बात समझ में आ रहा है बेटा जी। एक वर्ड और पढ़ाता हूँ, एक वर्ड होता है बेटा आपका benign, B E N I G N, benign, हाँ B E N I G N, benign, ठीक है, बिनाइन। तो बी नाइन में किसकी आवाज आ रही है बेटा, नाइन की आवाज आ रही है। इसकी स्पेलिंग बेटा एक बार चेक कर लेना, B nine, benign, B E N I G N, benign, ठीक है। स्पेलिंग बेटा एक सेकंड के लिए रुकना यारो, चेक करता है। बिनाइन भी एक हमारा बड़ा इंटरेस्टिंग सा वर्ड है, एग्जाम में बहुत ज्यादा पूछा जाने वाला वर्ड है बिनाइन।
हाँ बेटा B E N I G N, B E N I G N, बिल्कुल सही स्पेलिंग है बेटा हमारी, B E N I G N, benign. बेटा इन तीनों वर्ड्स को देखने का प्रयास करो यार, ये तीनों वर्ड में से एग्जाम में मिल सकता है बेटा। बिनाइन यानी नाइन, बी नाइन, आवाज किसके नाइन की, तो ऐसे मान लो किसी बच्चे के दस में से नौ नंबर आ रहे हैं, तो ये कैसा स्कोर है बेटा, अच्छा स्कोर है। तो इसका मीनिंग आपका क्या होगा दोस्त, इसका मीनिंग हो गया सीधा सीधा अच्छा, ठीक है। थ्री फिफ्टी, ऐसे मान लो कोई एक लड़का था, अपनी जो है महिला मित्र के साथ घूमने के लिए गया, पूरा दिन घूमा और खर्चा कितना किया भैया, थ्री फिफ्टी रुपीज का, यानी कि लड़का क्या है भैया, किफायती है। लड़का क्या है मेरे दोस्त, किफायती है, यानी कि बेटा लड़का एक तरीके से मैं बोल दूं तो कंजूस टाइप है थोड़ा सा, ठीक है बेटा, ठीक है। फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव यानी फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव सैनिकों को लगा दो, किसको बेटा, फोर्टी फाइव सैनिकों को लगा दो, जिससे कि हमारा जो किला है उसकी घेराबंदी हो जाए, समझ रहे हैं, हमारा जो किला है उसकी घेराबंदी हो जाए और हम अपने किले की सुरक्षा को और ज्यादा मजबूत कर लें। तो फोर्टी फाइव का मतलब होता है बेटा घेराबंदी करना, समझ रहा, किलाबंदी यानी चारों तरफ से आपने किसी चीज की मतलब पहरेदारी बढ़ा दी, या फिर बेटा मजबूत करना, ठीक है। तो दो मीनिंग होते हैं, एक तो मजबूत करना हो गया आपका, मजबूत करना, या फिर बेटा किसी चीज का घेराबंदी करना। फोर्टी फाइव सैनिक मेरे हिसाब से काफी है किले के लिए, पैंतालीस सैनिक। तो इसका आंसर क्या होगा बेटा आपका, सिक्योर हो गया। आंसर क्या हो गया मेरे दोस्त आपका, सिक्योर हो गया। शायद अब आप ये तीनों वर्ड कभी नहीं बोलेंगे भाई। बिनाइन यानी नो जैसा, यानी अच्छा होता है इसका, ठीक है। थ्रिफ्टी यानी बेटा किफायती, जिसका एक साइनो बहुत ज्यादा फेमस चल रहा है एग्जामिनर की नजरों में, फ्रूगल, ठीक है बेटा, फ्रूगल को याद रखना, पार्सिमोनियस, थ्रिफ्टी, ठीक है ना, ये सारे थ्रिफ्टी हो गया, पार्सिमोनियस हो गया, इकोनॉमिकल हो गया, ठीक है ना, स्पेंड थ्रिफ्ट नहीं होगा, ठीक है, इकोनॉमिकल हो गया। इसका अपोजिट होगा एक्स्ट्रावेगेंट, ठीक है, ये सारे सारे ट्रिफलर वो उधर चले जाएंगे। वेल, मैं बात कर रहा हूँ फोर्टी फाइव यानी बेटा फोर्टी फाइव सैनिकों को आपने लगा करके अपने किले की सेफ्टी को क्या कर दिया, सिक्योर कर दिया, अपने किले को मजबूत कर दिया। तो मजबूत करने को क्या बोला आपने, सिक्योर। हार्म, लॉस, नेग्लेक्ट, ये अलग शब्द हो गए। गॉट इट, आई होप बढ़िया से वर्ड समझ में आए। नेक्स्ट वर्ड मूव करो बेटा, इरोड। बहुत बहुत प्यारा वर्ड है प्यारे साथियों, इरोड। इरोड को समझना, इरोड का मतलब होता है धीरे धीरे नष्ट करना, धीरे धीरे नष्ट करना। यानी कि आप क्या काम कर रहे हो, आप किसी के ग्रुप में घुस करके वहां पे क्या कर रहे हो भैया, फ्रॉड कर रहे हो। क्या कर रहे हो मेरे दोस्त, फ्रॉड कर रहे हो। इसका मतलब आप मनी मन में क्या कर रहे हो, इरोड कर रहे हो। यानी कि आप उसे क्या कर रहे हो, डिसइंटीग्रेट। क्या कर रहे हो बेटा, डिसइंटीग्रेट। क्योंकि डिसइंटीग्रेट में एक वर्ड निकल रहा है बेटा, इंटीग्रेट। इंटीग्रेट का मतलब होता है बेटा अखंड करना, मजबूत करना, और डिसइंटीग्रेट यानी धीरे धीरे कमजोर करते चला जाना। यहां से एक वर्ड आपने सुना होगा इंटीग्रिटी। क्या सुना होगा बेटा आपने, इंटीग्रिटी, यानी कि मेरे दोस्त अखंडता। क्या होता है मेरे भाई, अखंडता। अखंडता यानी कि जब बहुत सारे मतलब लोगों में एकता होती है उसे इंटीग्रिटी बोलते हैं। तो डिसइंटीग्रेट यानी आप धीरे धीरे उनको जो जड़ उनकी काट रहे हो।
प्रिजर्व बचाना, बिल्ड बेटा बनाना, और बिल्ड का अपोजिट क्या होता है बेटा? ढा देना। ढाने को बोलते हैं बेटा R A Z E raze. Raze यानी बेटा ढाना, ढाने को R A S E raze भी बोलते हैं, रेंड भी बोलते हैं बेटा R E N D rend. इसको बेटा डिमोलिश भी बोल सकते हैं, डिमोलिश यानी बेटा आपका पतन, या फिर बेटा इसको नॉकडाउन भी बोल सकते हैं, के एन ओ सी के नॉकडाउन। नॉकडाउन का मतलब भी किसी चीज को गिरा देना, किसी चीज को ढा देना ही होता है। तो ये क्या होगा बेटा? बिल्ड, बिल्ड का उल्टा हो गया ढा देना, किसी चीज को गिरा देना, ध्वस्त कर देना, बर्बाद कर देना, ठीक है। फिक्स बेटा आप सारे बच्चे जानते हो, आप सब ईमानदारी से फिक्स होने वाले हो आगे अपने अपने फ्यूचर में। नेक्स्ट वर्ड है बेटा आपके सामने एंटेंगल। क्या कह रहे हो बेटा? एंटेंगल। डिसएंटेंगल यानी भैया अलग करना, एंटेंगल यानी कि आप चीजों को क्या करो बेटा? एंटेंगल। सोच करके देखो बेटा, एंटेंगल यानी कि भैया डिसइंटीग्रेट था, सॉरी, ठीक है, ये है बेटा एंटेंगल। तो एंटेंगल का मतलब आपका क्या होगा? एंटेंगल का मतलब हो जाएगा किसी को एक तरीके से मेरे भाई उलझाना, फंसा लेना, एंटेंगल। तो फंसाने को क्या बोलोगे बेटा? क्लियरिटी बोलोगे, एक्सक्लूड नहीं भाई, रिलीज नहीं, तो इसको होगा इंप्लीकेट। इंप्लीकेट यानी बेटा किसी को तुमने फंसाना, फंसा लिया, ठीक है। इंप्लीकेट यानी कि उलझा लिया अपने आप में, तुमने उसे मतलब आश्चर्यचकित करके अपने ग्रुप में, अपने वश में ले लिया, तो उसे बोलते हैं बेटा एंटेंगल। क्या बोलते हैं प्यारे साथी? उसी को हम बोलते हैं entangle. Next word will be बेटा जी अवर थ्राउट। बहुत अच्छा वर्ड है बेटा थ्राउट, ध्यान से सुनना दोस्त। थॉट, ये थॉट, अगर मैं इसको थ्रोट लिख देता, T H R O A T throat, तो सारे बच्चे पकड़ लेते। आप बोलते गुरुजी ये तो गला है, इसका क्या होता है बेटा? गला होता है। एक ईडियम बहुत अच्छा मुझे यहां से आ गया, cut throat competition. Cut throat competition, शायद आपने बेटा ये ईडियम सुना होगा, नहीं सुना तो आज सुन लो, बहुत इंपॉर्टेंट ईडियम है कट थ्रोट कंपटीशन, ठीक है। इसका मतलब होता है बेटा वेरी टफ कंपटीशन, जिसको हम कई बार बोलते हैं रेट रेस। क्या बोलते हैं प्यारे साथियों? इसी को हम बोलते हैं रेट रेस। गला काट प्रतियोगिता को बोलते हैं बेटा गला काट प्रतियोगिता, यानी जब ऐसी कंपटीशन हो जिसमें कि इंसान मतलब मरने मारने पर उतर आ रहा है और बहुत बहुत मुश्किल हो जा रहा है चीजों को पालना, तो उसे बोलते हैं बेटा कट थ्रोट कंपटीशन, यानी रेट रेस। रेट रेस भी एक ईडियम है, इसका मीनिंग कट थ्रोट कंपटीशन होता है। थ्रोट यानी बेटा गला होता है, और गले के लिए भी एक ईडियम बना है मेरा, ध्यान रखना बेटा, एडम्स एप्पल। क्या बना है बेटा आपका? Adam's apple. Adam's apple का मतलब होता है बेटा कंठ। क्या होता है मेरे प्यारे साथियों? एडम्स एप्पल का मतलब होता है कंठ यानी गला। और एडम्स एप्पल से बेटा एक ईडियम मेरा बना है एडम्स एल। क्या बना है बेटा? एडम्स एल। तो एडम्स एल का मतलब होता है बेटा शुद्ध जल, प्योर वाटर। सारे के सारे ईडियम्स को जब एक दूसरे से आप लिंक करने लग जाओगे तो समझ लो वोकैबुलरी आपको आई है। और अगर आप सोच रहे हो कि साइनो की क्लास है तो मुझे जितने भी सर ने साइनो पढ़ा है बस मैं तो यही याद करके जाऊंगा, बेटा मूर्खता कर रहे हो बच्चे, बहुत बड़ी गलती कर रहे हो। हमेशा वोकैब को ध्यान रखें, एंटोनियम साइनोनियम से ईडियम पे चले जाएं, ईडियम से वन वर्ड पे चले, मतलब उछली कूद, मतलब उछल कूद करो, जितनी ज्यादा उछल कूद करोगे उतना ही मजा आएगा तुम्हें, ठीक है ना, क्योंकि नॉलेज है दोस्त, जब तक एक दूसरे से लिंक नहीं करोगे तब तक मजा नहीं आने वाला बेटा। तो थ्रोट पे आ रहा हूं बेटा, देखो थ्रोट तो गला होता है, ये थाउट क्या है बेटा, ये आपका थाउट है। और अगर थाउट की बात करूं तो थाउट का मतलब होता है भैया मेरे आ, एक तरीके से भैया रोकना या फिर विफल होना। थॉट का मतलब क्या होता है बेटा, एक तरीके से किसी चीज को रोकना या फिर बेटा मैं आपसे कहूं तो विफल होना, यानी कि टू फेल। क्या होता है बेटा जी आपका विफल होना। क्या होता है बेटा आपका विफल होना। तो यानी कि आपका क्या होगा, सपोर्ट फेस इंपीड होगा बेटा। क्या होगा आपका, इंपीड होगा, क्योंकि देखो एड का मतलब सहायता होती है बेटा, फर्स्ट एड बॉक्स तो एड सहायता, सपोर्ट होगा और फेस बेटा मुकाबला करना होता है, तो थॉट यानी बेटा विफल होना। अब इसकी ट्रिक सुन लो, आप ऐसे मान लो आपसे किसी ने बोला थ्रोट की स्पेलिंग लिखो, क्या लिखा बेटा आपसे किसी ने बोला थ्रोट यानी गले की स्पेलिंग लिखो, लेकिन आपने गलती से क्या लिख दिया थावर्ट। क्या लिख दिया बेटा थावर्ट। क्या बोला बेटा आपने थावर्ट। तो आप यानी बेटा फेल हो गए स्पेलिंग लिखने पे, ठीक है ना, आप स्पेलिंग लिखने में फेल हो गए, तो क्या हो गया बेटा आपका इंपीड हो गया। क्या हो गया प्यारे साथियों आपका सीधा सीधा इंपीड हो गया। बात याद रहेगी भाई कि आप स्पेलिंग लिखने में क्या हो गया, विफल हो गए, तो इंपीड हो गया। नेक्स्ट वर्ड पे मूव कर रहा हूं दोस्त मेरे। नेक्स्ट वर्ड आपके सामने बेटा हैंडी, बहुत बहुत आसान वर्ड है बेटा। हैंडी जो शब्द होता है हैंडी, हैंडी, हैंडी यानी ये मेरा हाथ और इस हाथ में क्या है बेटा जादू है, ठीक है ना। तो कोई भी एक ऐसा व्यक्ति जिसके हाथ में जादू, अब जादू का मतलब वो मैजिशियन ना हो, ठीक है। आप सोच रहे हो सर वो मैजिशियन होना चाहिए, अरे नहीं भाई मैजिशियन की बात नहीं कर रहा। हैंडी का मतलब है बेटा एक ऐसा व्यक्ति जो अपने काम में दक्ष हो, जो अपने काम में पारखी हो, उसे बोलते हैं बेटा हैंडी, ठीक है। तो जो पारखी उसे बोलते हैं बेटा कॉन्वीनियंट। कॉन्वीनियंट यानी कि अपने काम में बिल्कुल आ, सहज है, आराम से काम को कर पा रहा है, ठीक है। जिसके लिए आप सभी को याद भी आ रहा होगा बेटा डेफ्ट है हमारा, डेक्स्ट्रियस है हमारा, एड्रोइट है, हैंडी है, प्रोफिशिएंट है, अकॉम्प्लिश्ड है, वर्ट्यूसो है हमारा, एक्सपीरियंस्ड है, डिजर्विंग है, आर्टफुल है, ठीक है। ये सारे सारे वर्ड्स मैंने बुक में लिख रखे हैं, ठीक है। बुक आप सभी के पास ऑलरेडी पहुंच गई होगी। तो आंसर क्या होगा बेटा आपका कॉन्वीनियंट। यूजलेस बेटा अलग वर्ड है, हार्ड कठिन कठोर हो गया, क्लमसी अनाड़ी होता है, और बेटा ध्यान रखना callow, C A double L O W callow, callow जो वर्ड होता है इसका मतलब क्या बेटा, इसका मतलब भी आपका अनाड़ी है। लेकिन अगर मैं इसको कर दूं callous, C A double L O U S callous, तो इसका मतलब हो गया संवेदनहीन, एक ऐसा व्यक्ति जो थोड़ा सा मतलब दुख वुख में ज्यादा टेंशन ना ले, उसे बोलते हैं कैलस। नेक्स्ट वर्ड है बेटा एवेंज। क्या वर्ड है बेटा जी मेरे, एवेंज। एवेंज में क्या आवाज आ रही है भैया, मुझे तो आवाज आ रही है बेटा रिवेंज की। किसकी आ रही है दोस्त, मुझे तो आवाज आ रही है रिवेंज की। एवेंज हो या रिवेंज हो, दोनों का मतलब बेटा बदला, बदला यानी प्रतिशोध, और प्रतिशोध का साइनो क्या होगा बेटा आपका एंकरेज। या यार उल्टा हो गया, उल्टा हो गया, रुको रुको रुको, पनिश। क्या होगा बेटा आपका पनिश होगा। एनकरेज तो मोटिवेट करना हो गया, कंफर्ट आप बढ़िया हो, चीर यानी बेटा खुश, चीरफुल यानी और ज्यादा खुश, चीयरलेस यानी कि बेटा आपका जो उदास हो रखा है जिसको आप मोर्नफुल, डोलेफुल या फिर बेटा आप सुलेन, डिम, मोडी, ठीक है ना, ये सारे सारे वर्ड बोलते हैं बेटा। स्क्रैप सारे बच्चे जानते हैं कि सर ये तो स्क्रैप से उठाया गया, यानी कि कबाड़, गंदगी, कूड़ा क्रिकेट, तो इसे बोलो बेटा रिजेक्ट की स्क्रैप है यानी कि इसको हटाओ, रिजेक्ट है बेटा। हॉर्ड यानी बेटा ढेरी होती है, किसी चीज का जो मतलब समूह है, ढेर है, उसे बोलते हैं हॉर्ड। नेक्स्ट वर्ड पे आ गया दोस्त मेरे, नेक्स्ट वर्ड है बेटा आपके इसमें पैथेटिक। द वर्ड इज बेटा आपके पैथेटिक। पैथेटिक जो वर्ड हो गया दोस्त, इसको थोड़ा ध्यान से रखना, सुनना मेरे ध्यान से। पैथेटिक वर्ड का मतलब पैथेटिक, पैथेटिक यानी मेरे प्यारे साथियों दयनीय, इसका मतलब हो गया आपका दयनीय, दयनीय यानी जिसपे तुम्हें दया आ रही हो, that is so called pathetic. और दया को क्या बोलोगे आप, पिटीफुल। क्या बोलोगे बेटा आप, इसे बोलोगे पिटीफुल, ठीक है। प्लेंटीफुल प्रचुर होता है, पावरफुल शक्तिशाली होता है, और पर्पसफुल जो अपने उद्देश्य से काम कर रहा हो, ठीक है। पैथेटिक बेटा दयनीय।
टेम्परेट क्या बोलते हो बेटा मेरे? टेम्परेट बेटा जल्दी से बोलो टेम्परेट। दो बार देख लेना इस वीडियो को, फिर से बता रहा हूँ बेटा दो बार। अभी देख रहे हो रात को आज, और कल मॉर्निंग में जब आप जगो तो सबसे पहले उठते एक बार और वीडियो को देख लेना, भले ही स्पीड बढ़ा के देख लेना, लेकिन बेटा देख जरूर लेना, क्योंकि ये सारे वर्ड्स बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। एसएससी के प्रीवियस ईयर भी हैं और मोस्ट रिपीटेड भी हैं, और कहीं ना कहीं ऐसे हैं जो अक्सर बच्चों की नजरों से छूटे हुए होते हैं। सेलेक्टेड वर्ड लेकर के आया हूँ। हाँ बेटा टेम्परेट क्या कहते हो बेटा मेरे? टेम्परेट वर्ड की अगर मैं बात आपसे कर लूं, टेम्परेट का मतलब हो गया मेरे भाई संतुलित, एक तरीके से मध्यम। जो मॉडरेट है ना उसे बेटा आप टेम्परेट बोलो। क्या बोलोगे बेटा इसको? मॉडरेट, यानी जो बीच में है ना उसे टेम्परेट बोलते हैं। टेंटेटिव यानी बेटा जो मतलब मतलब टेंटेटिव डेट, यानी कि एक तरीके से अनिश्चित कह दोगे बेटा इसे, टेंटेटिव है, ठीक है। एक्सट्रीम बहुत ज्यादा होता है, और टेम्परेरी बेटा मतलब कि कोई भी एक ऐसी चीज जो परमानेंट ना हो वो टेम्परेरी है। नेक्स्ट है बेटा आपके सामने डेफियंस, बहुत अच्छा वर्ड होगा, ध्यान से सुनो। डेफियंस वर्ड होता है बेटा एक एक होता है डेफिरेंस, इन दोनों को समझो पहले तो। डेफियंस का मतलब होता है बेटा अवज्ञा। क्या होता है बेटा जी? अवज्ञा यानी अनादर। किसी चीज को अगर आप मतलब किसी के ऑर्डर नहीं मान रहे, किसी की बेइज्जती टाइप में आपने कर दी, किसी को आपने जो बेटा ओबे नहीं किया, तो वो तो डेफियंस है, जिसको आप रेजिस्टेंस इसका ले लेंगे। लेकिन डेफिरेंस जो वर्ड है बेटा मेरे, क्या वर्ड है आपके सामने? डेफिरेंस। डेफिरेंस शब्द को विशेष ध्यान रखना। डेफियंस और डेफरेंस पूरा पूरा फर्क है। इसका मतलब होता है बेटा आदर। क्या है बेटा? आदर, जिसको आप बोलते हैं बेटा मेरे सम्मान। क्या बोलते हैं दोस्त मेरे? इसको आप बोलेंगे सम्मान, ठीक है। दोनों में बहुत बड़ा फर्क है। असिस्टेंस बेटा किसी की सहायता करना, असिस्ट यानी सहायता और असिस्टेंस यानी मदद एक तरीके से। प्रीटेंस, प्रीटेंस बेटा दिखावा होता है, ढोंग होता है, आडंबर होता है, जैसे बोलते हैं ना प्रीटेंडेड, यानी कि कुछ उसने आडंबर कर दिया। रेजिस्टेंस यानी बेटा किसी चीज को रोकना, तो अगर आपने अवज्ञा करी है तो यानी आपने उसे रोक दिया है, ठीक है। फिजिक्स में पढ़ते हैं ना, किसी भी वायर के जितने ज्यादा रेजिस्टेंट होंगे उतनी अच्छा वो मतलब गुड कंडक्टर होगा इलेक्ट्रिसिटी का। सोर्डिड बेटा बहुत आसान वर्ड है दोस्त मेरे। सोर्डिड का मतलब होता है बेटा गंदा, सॉलिड गंदा, गंदे को बोलोगे बेटा डर्टी, सॉलिड क्लीन प्योर, बिल्कुल अलग शब्द है बेटा। सॉर्डिड क्या कहते हो बेटा? सॉर्डिड, सॉर्डिड गंदा। ऐसे याद रख लो यार मेरे, जो इसकी मैंने ट्रिक बना रखी है, सॉर्डिड यानी सर दर्द कर गया मेरा, इतनी गंदगी थी वहां, समझ रहे? सॉर्डिड यानी सर दर्द करने लग गया मेरा, इतनी गंदगी थी वहां पे। गंदगी से क्या बोला बेटा आपने? डर्टी बोल दिया बेटा मेरे, आपने क्या बोल दिया? डर्टी बोल दिया। आगे बढ़ रहा हूं, नेक्स्ट वर्ड है बेटा रेसोल्यूट। रेसोल्यूट का मतलब क्या हो गया भैया? रेसोल्यूट भी एक बड़ा अच्छा सा शब्द है, और रेसोल्यूट का आपका एग्जैक्ट मीनिंग हो जाता है मेरे भाई एक तरीके से बेटा अटल, दृढ़, जो अपने आप में मतलब पूरा पूरा सोच करके रेडी हो गया उसे दृढ़ बोलते हैं, ठीक है बेटा। अटल, दृढ़, तो दृढ़ को बेटा क्या बोलोगे? डेटरमाइंड। क्या बोलोगे बेटा? डेटरमाइंड, ठीक है। हेजिस्टेंट अलग हो गया, अनश्योर अलग हो गया, अनसर्टेन बिल्कुल अलग हो गया। तो दृढ़ बेटा क्या हो गया आपका, जिसे आप इनएविटेबल बोलते हो। क्या बोलते हो बेटा? इनएविटेबल, यानी that can not be avoided. Indelible भी इसको हम बोल देते हैं, उसको मैंडेटरी बोल सकते हो, कंपलसरी बोल सकते हो, ऑब्लिगेटरी बोल सकते हो, इंपेरेटिव बोल सकते हो। तो ये सारे के सारे वर्ड किसको दिखाते हैं बेटा? अटलनेस को दिखाते हैं। सॉरी यार, क्या हिंदी इंग्लिश मिला दी मैंने। अटल यानी जो हटाई नहीं जा सकती।
इंट्रीपिड बहुत अच्छा वर्ड है बेटा, इंट्रीपिड। इंट्रीपिड को भी याद रखो बेटा मेरे। इंट्रीपिड का मतलब होता है बेटा, इंट्रीपिड यानी दोस्त साहसी। क्या होता है मेरे दोस्त आपका? साहसी होता है, और साहसी को बोलेंगे आप गैलेंट, जिसको आप बोल्ड बोलते हो बेटा। क्या बोलते हो मेरे दोस्त? इसको आप बोलते हो गोल्ड, बोल्ड, और इसी को आप बोलेंगे वेलर। इसी को क्या बोलेंगे बेटा? इसी को आप बोलेंगे वेलर। वेलर का मतलब भी साहसी होता है, V A L O U R, valour. Valour का मतलब भी बेटा क्या होता है आपका? साहसी होता है। वेलर का मतलब भी क्या होता है आपका? साहसी होता है। हालांकि मैं स्पेशली इसकी बात करूं इंट्रीपिड, इंट्रीपिड साहसी कह दो या फिर बेटा इसे निडर बोलो आप। तो अगर इसे खुल के मैं बात करूं तो इसका एग्जैक्ट मीनिंग निकलता है मेरे दोस्त निडर। क्या निकलता है बेटा जी मेरे? निडर निकल करके आता है, ठीक है। इनविजिबल समझ गए, इनसिक्योर समझ रहे हो, कावर्डली तो भैया मतलब आलसी तरीके से काम आपने कर दिया। चलो भैया आज ये बेटा मैंने ट्वेंटी टू वर्ड्स आपके सामने डिस्कस किए, आई होप आपको बहुत अच्छे से क्लियर हुए होंगे बेटा जी। यही सारे सारे वर्ड्स, ये सारी सारी वोकेबलरी बिल्कुल इसी अंदाज में, बढ़िया अंदाज में, डे वाइज शेड्यूल में मेरी बुक के अंदर है, और पूरी पूरी ग्रामर बेटा मैंने अपने हाथ से कंसेप्ट एक एक क्लियर किया है अपने नोट्स में। तो जो भी मेरा प्यारा साथी लेना चाहता है, बढ़िया से अपनी तैयारी करना चाहता है और दो हज़ार चौबीस के लिए अपने आप को एक बहुत बढ़िया लेवल पर तैयार करना चाहता है, उसके लिए बेटा रामबाण है, ठीक है जी। और ये मेरा आपसे वादा रहेगा कि बेटा जिसने ये ले ली उसे दोबारा जीवन में ना तो कभी कोई बुक खरीदनी पड़ेगी, ना कोई प्रैक्टिस बुक खरीदनी पड़ेगी, ना उसको कभी प्रीवियस ईयर पेपर के लिए कुछ खरीदना पड़ेगा, ना उसको कभी बेटा कोई मॉक टेस्ट के लिए खरीदना पड़ेगा, और ना ही उसे कुछ वोकेबलरी के लिए अलग से लाना। यानी सब कुछ मैंने इसमें कवर कर दिया। पूरी ग्रामर को मैंने अपने हाथ से एक एक कंसेप्ट को मैंने खोल खोल के डिटेल में हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखने का प्रयास किया है, ज्यादा ज्यादा एग्जाम्पल्स के साथ मैंने क्लियर किया है। ये मात्र और मात्र आपकी ढाई सौ रुपए की है, फ्लिपकार्ट पर भी और हमारे अड्डा स्टोर पर भी, ठीक है जी। आप जाकर के शानू सर अगर सर्च करोगे फ्लिपकार्ट पे तो आपको दिख जाएगी बेटा जी। अब आप देख सकते हैं केवल ढाई सौ रुपए में आपकी पूरी ग्रामर अच्छी हो सकती है। और बेटा फिर इसकी प्रैक्टिस करने के लिए मेरी बुक पे आप आ जाइएगा, जिसमें बेटा आपको ग्रामर भी मिलेगी, आपको बेटा वोकैब भी मिलेगा और बेटा कॉम्प्रिहेंशन मिलेगा, और साथ ही साथ बेटा इकसठ पेपर्स मिलेंगे। यानी इसी बुक के अंदर आपको इकसठ पेपर्स मिलेंगे। पूरी वोकैब बेटा डे वाइज आपको मिलेगी। डे वाइज का मतलब हो गया कि वोकैब के अंदर आपको पर डे टेन एंटोनियम साइनोनियम का टारगेट मिलेगा ट्री मेथड से। ध्यान रखना ट्री मेथड से, यानी एक शब्द के सैकड़ों साइनो सैकड़ों एंटोनियम, यानी दोनों को मैं अलग अलग ना पढ़ा के एक साथ पढ़ाता हूँ। दूसरी बात बेटा मेरे, आपको जो इक्कीस वर्ड का टारगेट मिलेगा और पच्चीस बेटा ईडियम्स का टारगेट मिलेगा, टेन स्पेलिंग्स का मिलेगा, ठीक है। और बेटा जब आप ग्रामर पे आओगे, ये तो वोकैब की बात कर ली, ग्रामर पे आओगे तो हर चैप्टर का बेसिक क्वेश्चन मिलेगा, एवरेज क्वेश्चन मिलेगा, एडवांस क्वेश्चन मिलेगा, मिसलेनियस मिलेंगे, और बेटा प्रीवियस ईयर दो हज़ार दस से और दो हज़ार बाईस तक के सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी आपको इसमें मिल जाएंगे, ठीक है। अगर आप अड्डा स्टोर से खरीदते हैं तो ये वाला डिस्काउंट कोड यूज करके आप अड्डा स्टोर से भी खरीद सकते हैं, आपके घर पे बुक पहुंच जाएगी। एक नॉमिनल से भी नॉमिनल प्राइस है, पांच सौ रुपए में दोनों बुक आपके घर पहुंचेंगे, आपको कभी जीवन में दोबारा देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। क्लास अच्छी लगी हो बेटा तो लाइक कर देना प्यारे, प्यारे साथियों, और एक बार सारे अपने दोस्तों तक इसे शेयर करना ईमानदारी से यार। अगर मेरा एफर्ट आपको अच्छा लगा हो तो आपकी नैतिक जिम्मेदारी बनती है अपने व्हाट्सअप, फेसबुक, इंस्टा जहां पर भी आप शेयर कर सकते हैं, इसे बेटा एक बार शेयर कर दीजिएगा, ठीक है दोस्त। कमेंट बॉक्स में जरूर बताना क्लास कैसी लगी। बाय बाय मेरे प्यारे दोस्तों, कल फिर मिलूंगा सेम टाइम नौ बजे अपने वीडियोस वाले सेक्शन में, ठीक है जी। बाय बेटा, गुड नाइट।